तो ये सवाल बहुती कमाल का है कि आप Microsoft World में border की height या width कम या ज़्यादा कैसे कर सकते हैं आज का ये सवाल पूछा है आरशिता जी ने और मुझे भी एक नई चीज जानने को मिली मुझे पहले पता नहीं था कि जो border बनता है Microsoft World में उसकी आप height या width कर सकते हैं तो चली करते हैं computer screen पे तो सबसे पहले एक नई आप जो open कर लेते हैं उसके बाद हमको जाना है layout tab में यह रहा layout tab इस पर click कर दीजे तो नीचे आपको बहुत सा arrow option मिलेंगे हमको जाना है page setup वाले section में यह रहा page setup वाले section इस छोटी से arrow पे हमें click करना है यहां पर आपको दिख रहा है इस पर click कर दीजे तो page setup का dialogue box open हो जाएगा अब देखिए हमें यहां क्या करना है अब अगर आपको top का चाहिए left का चाहिए या bottom का चाहिए right का चाहिए जहां का भी आपको margin बढ़ाना है पहले वो margin आप यहां से बढ़ाएंगे तो जब आप margin बढ़ा रहे होंगे तो आप ध्यान दीजेगा यह जो page preview है यह उसी साब से आपको यहां बदलता हुआ दिखाई पड़ेगा अब माल लीजे कि मैं यहां पर देखिए left का margin बढ़ा रहा हूँ तो आप देखेंगे कि नीचे page को देखते जाएए page का margin है बढ़ता जा रहा है तो माल लीजे कि इसको हमने यहां तक कर दिया 65 कर देते हैं 65 तक हमने यहां पर इसको set कर दिया उसी प्रकार से आप top का bottom का right का कहीं का भी margin आप बढ़ा सकते हैं दोनों तरफ का एक साथ बढ़ा सकते हैं जैसा आपको मर्जी हो आप यहां पर set कर सकते हैं उसके बाद हमको जाना है नीचे ok पे ok बटन पे click कर दिजे अब हमें चलना है design पे यह देखिए layout के बगल में आपको tab मिलता है design का इस पे चलिए इस पे click कर दिजे right side आपको page border का option मिलेगा यहां पर जाईए इस पे click कर दिजे तो जब आप page border पर click करेंगे तो यह देखिए page border का यहां पर window open हो गया यहां पर हमको beach वाला option select करना है page border उसके बाद हमें select करना है box आप ध्यान से देखिएगा में क्या करना है सारी जो भी setting है वो यही है सबसे important setting यहीं पर है हमको जाना है options पे यहां पर देखिए option हमने यहां पर click कर दिया अब उसके बाद यहां पर देखिए measure from में इस drop down पर click करिए और यहां से tag select कर लीजे तो जैसे आप tag select करेंगे तो यहां पर देखिए tag select हो गया अब इसके बाद यहां से ok कर दीजे उसके बाद जैसे ही आप ok पर click करेंगे तो आप देखिए border कहां से बनता है यह देखिए यह पूरे page पर border नहीं आया